नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब। मैं Ankur Pareek आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं आपके अपने मंच Exam With Arihant पर। साथियों, क्या आप सरकारी नौकरी चाहते हो? क्या आप दसवीं पास हो? जी हाँ, दसवीं पास भर्ती व्यक्तियों के लिए सरकारी नौकरी आई है, और वो भी कोई एक दो पद नहीं, वो भी कोई एक दो सौ पद नहीं, पूरे छह हजार पद के पास में लगभग 6000 पद आई है राजस्थान के अंदर। राजस्थान के अधीनस्थ बोर्ड द्वारा एक बड़ी वैकेंसी आई है और इस वैकेंसी को आपको जरूर भरना है अगर आप चाहते हैं कि आप बेरोजगारी का दाग अपने ऊपर से हटा दें। पूरी इंफॉर्मेशन मैं बताऊंगा। ये 10 से 15 मिनट की जो वीडियो होगी ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अंदर हम एक एक चीज पर डिस्कस करेंगे कि भैया वैकेंसी क्या है, किस किस तरीके के इसके अंदर प्रश्न पूछे जाएंगे और कैसे कैसे आपको क्या आ, आ, कौन फॉर्म भर सकता है, कैसे आपको इसकी तैयारी करनी है और अरिहंत आपकी क्या मदद कर सकता है। चलिए बच्चों समझिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा 6/10/2023 को यानी कि कल यह नोटिफिकेशन चालू हुआ था। और यह नोटिफिकेशन किससे रिलेटेड था? पशु परिचर, एनिमल अटेंडेंट के नाम की यह भर्ती है, पशु परिचर, ठीक है, ध्यान रखना। और इसके अंदर पोस्ट कितनी है भाई साहब, सबसे बड़ी चीज है, पोस्ट है 5934, 5934 पोस्ट, ठीक है, बहुत बड़ी संख्या में ये पद है, ठीक है, जिनमें से अनुसूचित क्षेत्र यानी कि राजस्थान के वो क्षेत्र जो टीएसपी एरिया के अंदर आते हैं वो 653 है और नॉन टीएसपी के 5281 है, 5281 पद है। ये फोर्थ ग्रेड की पोस्ट है, चतुर्थ श्रेणी सेवा भर्ती एवं सेवा शर्तें नियम 2014 के अंदर ये आपके आमंत्रण किए गए हैं, ठीक है। इसके अंदर आपको कैसे फॉर्म भरना है, क्या क्या चीजें हैं, डिटेल्ड जो एडवर्टाइजमेंट है वो आपके साथ में शेयर हो जाएगा। और अगर आपको इस बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप बेझिझक होकर कमेंट कीजिएगा, मैं खुद कमेंट आपके पढ़ूंगा और इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो टाइम टू टाइम आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। याद रखना, यहां पर आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ऑनलाइन आवेदन आप किसके माध्यम से कर सकते हो? एक वेबसाइट है H T T P dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in पर, या फिर आप राजस्थान के अगर आपने कोई एग्जाम दिया है तो एक एस एस ओ पोर्टल होता है, इस पोर्टल पर अपनी आईडी बनाइए और उसके बाद में राजस्थान के जितने भी एग्जाम, चाहे वो आरपीएससी ले चाहे अधीनस्थ बोर्ड ले, आप उसके थ्रू भर सकते हो, ठीक है। चलिए, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करवाना पड़ेगा, ठीक है। यहां पर पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन है। अब भैया फॉर्म कब से स्टार्ट होगा। फॉर्म आपके याद रखना 19/4/2023 के बाद में आपको ऑनलाइन जमा करवानी होगी, फीस जमा करानी होगी, फॉर्म वो एसएसओ आईडी बनाकर। फीस कितनी नहीं जाएगी अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी के, याद रखना राजस्थान के बाहर के बच्चे कोई सी भी कैटेगरी के हो, राजस्थान का अगर आप एग्जाम दोगे तो आप जनरल कैटेगरी के अंदर ही काउंट होगे। उसके साथ साथ में ओबीसी के क्रिमिनल या अति पिछड़ा वर्ग के आवेदकों के लिए छह सौ रुपए है। राजस्थान के नॉन क्रिमिनल श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग या ईडब्ल्यूएस के जो लोग हैं उनके लिए चार सौ रुपए, और जो दिव्यांग जन है, विकलांग है, चाहे वो किसी भी राज्य के हो, किसी भी श्रेणी के हो, उनके लिए चार सौ रुपए तय किए गए हैं। चलिए ठीक है, अब यहां पर इसका वर्गीकरण दे रखा है। सबसे अच्छी बात है, सब कुछ खोल के दे दिया बोर्ड ने कि भैया इसके अंदर कितनी कितनी पोस्ट है। देखिए सामान्य जो पोस्ट है यानी कि पुरुष सामान्य वर्ग के लिए इसमें तेरह सौ चौंतीस वर्ग है, सामान्य महिला के लिए तीन सौ इक्यासी, इस तरीके से पूरा का पूरा डिवीजन आपका दे रखा है। ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, ये सब कुछ आपको प्रोवाइड हो जाएगा। यहां पर आपको याद रखना है कि आप अगर कैटेगरी के हो एससी, एसटी, ओबीसी, विकलांग, तो आपको सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, आपके पास में पूरे डॉक्यूमेंट होने चाहिए। ठीक है बेटा, चलिए इसके साथ साथ में भूतपूर्व सैनिकों के लिए भी आवेदन दे रखा है। ये पूरी की पूरी जो नोटिफिकेशन का टेलीग्राम है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, या आपके मन में और कोई प्रश्न हो तो भी आप पूछ सकते हैं, कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन हो तो भी हम आपको आंसर देंगे। या फिर अगर आपके मन में क्वेरी हो कि सर इसकी तैयारी कैसे करें, क्या-क्या प्रश्न आते हैं, ठीक है, क्या आप दूसरे राज्य वाला पास हो सकता है, अरिहंत के अंदर इस यूट्यूब चैनल पर आप क्या करोगे कि आपको कोई टेस्ट सीरीज चाहिए, किसी भी तरीके की अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप बेझिझक होकर कमेंट करिए, मैं खुद पढ़ूंगा, मेरी पूरी टीम आपको उसको पढ़ेगी और आपको जल्दी ही डिलीवर भी किया जाएगा। चलिए, वेतन कितना होगा याद रखना भैया, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है तनख्वाह कितनी होगी। ठीक है ना, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। तो याद रखना वेतन आपको पे मैट्रिक्स लेवल एक के हिसाब से मिलेगा। ठीक है, याद रखना शुरुआत में आपको ट्रेनिंग का काम दिया जाएगा जब तक आपका परिवीक्षा पीरियड चल रहा है। ठीक है, उसके दौरान आपके मासिक नियत पारिश्रमिक ऐसी दरों पर निर्धारित किया जाएगा जो सरकार द्वारा समय समय पर निर्धारित हो। यहां पर आपको यह बात याद रखनी है, राजस्थान में इस साल होने जा रहे हैं विधानसभा चुनाव, तो भैया भर्ती भी जल्दी हो जाएगी, तनख्वाह भी अच्छी मिलेगी और भैया आपके सबसे बड़ी चीज है बेरोजगारी का दाग धुल जाएगा। एक बार सरकारी नौकरी में आ गए उसके बाद करते रहना और पढ़ाई। ठीक है, किसने क्या बिगाड़ा है आपका, है ना। चलिए चलो।
अब आपके पात्रता क्या है, योग्यता क्या है? कुछ योग्यता नहीं है। सबसे बढ़िया इस भर्ती की यही बात है, मान्यता प्राप्त बोर्ड से सेकेंडरी या उसकी समतुल्य परीक्षा 10वीं क्लास पास होने चाहिए, चाहे आपके परसेंटेज 80 बने हो या 38 बने हो, ठीक है, 10वीं कक्षा पास होनी चाहिए। चूंकि राजस्थान एक हिंदी भाषी राज्य है, इसलिए यहां पर हिंदी भाषा का ज्ञान होना चाहिए, राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान, ठीक है, याद रखना। यहां पर आपको क्या होना चाहिए, बोर्ड से सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा के बारे में जानकारी होनी चाहिए। आपका स्वास्थ्य ठीक होना चाहिए। आप पशु परीक्षक एनिमल अटेंडेंट बनोगे तो मानसिक रूप से आप स्ट्रांग हो या नहीं हो, ठीक है, चरित्र अच्छा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने 2-3 शादियां कर रखी हो, ठीक है। चलिए, यहां पर एज कितनी है, तो याद रखना 1 जनवरी 2024 को मिनिमम 18 वर्ष का और मैक्सिमम 40 वर्ष का, 18 से 40 वर्ष तक के आयु के व्यक्ति इसमें क्या है, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ में S C, S T, O B C, E, E W S के पुरुषों को 5 साल की छूट दे रखी है। सामान्य महिलाओं को 5 साल यानी कि वो 45 साल तक फॉर्म भर सकती है। S C, S T, O B C, E W S के महिलाओं को 10 साल की छूट दे रखी है बेटा, ठीक है। इसके साथ में यहाँ पर जो कैदी है उस कैदी को कोई छूट नहीं है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें आपकी है, ठीक है। विवाह, आपको ये विवाह अगर आपकी शादी हो गई विवाह पंजीयन करवाना पड़ेगा, ठीक है। राजस्थान सरकार द्वारा पेंशन योजना लागू होगी और इसमें भी याद रखना राजस्थान उन राज्यों में से एक है जहां पर ओल्ड पेंशन स्कीम लगती है, ओपीएस लागू है, मतलब एक बार नौकरी लग जाओ आपकी जवानी और आपका बुढ़ापा दोनों बहुत अच्छा गुजरेगा, ठीक है। चलिए, यहां पर आपको फॉर्म कब से भरना है, याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, फॉर्म आपको 13/10 से 11/11 तक भरना है। 13 अक्टूबर से 11 नवंबर तक आप इसका क्या कर सकते हो बेटा, फॉर्म भर सकते हो। चलिए, परीक्षा का महीना और दिनांक अभी यहां पर इन्होंने दे रखा है अप्रैल से जून 2024 तक, यानी कि अगर आप आज से भी तैयारी करते हो तो आपके पास में नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल 6 महीने हैं। 6 महीने के अंदर इतनी मेहनत कर लो कि एक बार लाइफ में स्टेबिलिटी आ जाए। बच्चों, मैं जानता हूं कि कई लोगों को ये लग रहा होगा सर आप फोर्थ ग्रेड की जॉब के लिए क्यों हमें कह रहे हैं। तो बच्चों, आज के बेरोजगारी के युग में, आज के स्ट्रगल के युद्ध में अगर आपके पास एक जॉब है तो आप उस जॉब से आगे बढ़ सकते हो। मैंने ऐसे कई एग्जाम्पल देखे हैं जिन्होंने चपरासी का काम करते करते पढ़ाई करी है और बाद में वो एसडीएम तक के लेवल पर पहुंचे हैं। इसलिए कोई वैकेंसी छोटी नहीं होती, ठीक है। आपके पास में एक स्थायित्व आ जाएगा, सरकारी कर्मचारी आप हो जाओगे, जो आज के समय की बहुत बड़ी मांग है, ठीक है। चलिए, यहां पर ये लिख रखा है कि आवेदन कैसे करें। मैंने आपको कहा SSO ID के अंदर आप आवेदन कर लेंगे, ठीक है। फोटो वगैरह आपको अपलोड करनी है। इस संदर्भ में भी आपको कोई इंफॉर्मेशन अगर हमसे चाहिए तो हम आपको इंफॉर्मेशन दे देंगे, ठीक है। चलिए अब आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ फॉर्म भरना है। पेपर कैसे होगा, तो पेपर के अंदर याद रखना भाग अ के अंदर 105 प्रश्न होंगे, 105 नंबर के। भाग दो के अंदर 45 प्रश्न होंगे, 45 नंबर के। सही प्रश्न पर आपको एक नंबर मिलेगा, गलत प्रश्न पर आपको एक बटा चार अंक यानी कि 25% अंक आपके क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, ठीक है। तीन घंटे का पेपर होगा। सिलेबस देखिए, सबसे पहले भाग अ के अंदर क्या होगा, भाग अ के अंदर यानी कि जो 105 प्रश्न आपको पूछ रहे हैं, राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ के साथ माध्यमिक स्तर का सामान्य ज्ञान। कुछ नहीं करना आपको, नौवीं और दसवीं कक्षा की सामाजिक और विज्ञान की किताबें पढ़ लो, बस नाइन्थ और टेंथ की सामाजिक और विज्ञान की किताबें पढ़ लो। हम इस चैनल पर और भी आपको बताएंगे, अगर आपको डिमांड हो कि सर और क्या-क्या चीजें करें तो हम आपको सामने सारी चीजें खोल कर रख देंगे। इसमें दैनिक विज्ञान, गणित, सामाजिक अध्ययन, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, समसामयिक विषय शामिल होंगे। इसके अलावा 45 नंबर के जो प्रश्न है वो आपके एनिमल साइंस से जुड़े हैं, जैसे पशुओं की देशी प्रमुख नस्लें, कृत्रिम गर्भाधान, बधियाकरण, संकर प्रजनन, ये पूरा का पूरा एनिमल हस्बेंड्री से जुड़ा हुआ टॉपिक है, ठीक है। चलिए आपको इस आयोग की वेबसाइट पर यह काम करना है। तो इस प्रकार एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी, और अगर आपको ये इंफॉर्मेशन पसंद आई हो और तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेटा अगर इस भर्ती के संबंध में आप कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी क्वेरी पूछनी है, ठीक है। आपको कमेंट के अंदर अपनी क्वेरी पूछनी है, आपके प्रश्नों का उत्तर मैं स्वयं दूंगा, अरिहंत देगी, ठीक है। इसी प्रकार की रोचक जानकारी और हिंदुस्तान के अंदर किसी भी राज्य की रिक्रूटमेंट न्यूज प्राप्त करने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अपना, अपने चाहने वाले और अपने हिंदुस्तान का ख्याल रखिए। राधे राधे।